मेरे प्रिय कैडेट्स, आप सभी को मेरा नमस्कार। आज दिनांक 13 फरवरी 2021 आज के दिन हम दसवीं कक्षा के अंतर्गत जो आपका पूरक पाठ्यपुस्तक है, यहाँ पर आप चित्र सहित देख सकते हैं। रिवीजन के तौर पर फिर से जो है अध्ययन करेंगे। अब तक हम ने जो है मिथिलेश्वर द्वारा रचित हरियर काका जो पहला अध्याय था और दूसरा अध्याय है गुरुदया गुरुदयाल सिंह द्वारा रचित सपनों के से दिन, इसका हमने विस्तृत अध्ययन जो है किया था। आज हम संचयन भाग दो के अंतर्गत तीसरा अध्याय जिसका शीर्षक है, यह अंतिम अध्याय भी है संचयन भाग दो का, जिसका शीर्षक है टोपी शुक्ला। इसका हम रिवीजन के तौर पर फिर से अध्ययन अध्ययन कर रहे हैं। अब तक जो है हमने देखा कि इसके लेखक हैं राही मासूम रजा। इन्होंने टोपी शुक्ला के बारे में यहाँ पर जो है विस्तृत अध्ययन किया है। तो इस टोपी शुक्ला का जो नाम है वह है बलभद्र नारायण शुक्ला। तो इसके बारे में बताने से पहले यहाँ पर एक हिंदू मुस्लिम की जो आ, दोनों की यहाँ पर मित्रता है, वह इप्पन नामक एक लड़का है जो टोपी शुक्ला से दोस्ती किया है। तो यह ये भी बता रहे हैं कि मोहम्मद और पैगंबर जो मोहम्मद पैगंबर हो या कृष्ण हो, दोनों जो है दूध देने वाले गायों को चराया है। और टोपी शुक्ला के बारे में बताना है तो इप्पन का भी थोड़े बहुत परिवार का परिचय देना बहुत ही यहाँ पर ज़रूरी समझते हैं लेखक। तो दोनों अलग-अलग परिवार में पैदा हुए हैं और यहाँ पर वह हिंदू मुस्लिम भाई भाई के नाते के कुछ बता रहे नहीं हैं, क्योंकि हिंदू मुस्लिम भाई भाई हैं तो वह बताने की कुछ ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आपके छोटे भाई या बड़े भाई हैं तो उनको भाई भाई नहीं कहते हैं, वह होते हैं तो वह कहने की कुछ ज़रूरत नहीं है। तो नहीं कहते हैं तो आ, कहने में क्या फ़र्क पड़ेगा, ऐसे कुछ बातें बताया उन्होंने। और यहाँ पर जो इप्पन की परदादी है वह जो है काफिरों के मुल्क में पैदा हुई थी, यानी पाकिस्तान में। तो परदादी जो है उनका जो ब्याह जो है पंद्रह चौदह पंद्रह साल में वह लखनऊ में, भारत के लखनऊ में हुआ था। तो उसके बाद जो है उन वहाँ पर मौलवी के घर होने से वह बहुत सारे यहाँ पर जो है वह अभी नमाजी बन गई है, नमाज़ पढ़ने वाली। और तो वह पूर्वी जो है भाषा बोलती है, पूर्वी हिंदी यानी पूर्वी बोली को वह ज़्यादा बोलती है, वह शुद्ध हिंदी नहीं होती है वह। और देखिए इसी बीच जो है यहाँ पर जो उसके जो देहांत जो है उसके पहले जो पैदा हुए भारत में वह हैं जो इप्पन के पिता, उनका जो यहाँ पर पहली बार जो है भारत में उनका जन्म हुआ, तो बाद में जो है पूरे भारत में जन्मे हुए हैं। और उनके पिताजी जो हैं इप्पन के, वह बहुत ही बड़े अफसर थे। तो उसके वजह से जो है परदादी का जो मृत्यु यानी दफनाया गया वह है बनारस के फातमैन में ये उनको दफनाया गया। तो इसी बीच जो है तब मुर्तुजा हुसैन की यानी इप्पन के पिताजी जो हैं पोस्टिंग बनारस में हुई थी, तो उनका जो दफन जो दफनाया गया जो जो बनारस के पास है। तो इसी बीच जो है इप्पन तब चौथी कक्षा में पढ़ता था, छोटा था, तब उसकी मुलाकात जो है वह जो टोपी शुक्ला से हुई थी। तो अब दोनों का किस तरह मित्रता जो है आगे बढ़ती है, अब हम उसका विस्तृत अध्ययन करेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इप, इप्पन तब चौथे में पढ़ता था और टोपी से उसका मुलाकात हो चुका चुकी थी। तो यहाँ से देखेंगे किस तरह वे दादी को कितना चाहता था इप्पन, जो उनका देहा दफनाया गया ना देहांत हो गया। तो देखिए चलिए आगे बढ़ते हैं। इप्पन को अपनी दादी से बड़ा प्यार था। प्यार तो उसे अपने अब्बू, अम, अपनी अम्मी, अपने बाजी, बाजी का अर्थ होता है हम अपने नीचे दिया है बड़ी बहन, और छोटी बहन नुजहत। नुजहत यहाँ पे याद रखना है, उनका जो छोटा सा परिवार है, एक अब्बू जो पिताजी है, अम्मी जो माताजी, और बड़ी बहन है, छोटी बहन का नाम नुजहत है, से भी था, परंतु दादी से वह ज़रा ज़्यादा प्यार किया करता था। देखिए इप्पन जो है, अम्मी तो कभी कभार डांट मार लिया करती थी। किस लिए वो दादी से प्यार करता है? देखिए एक तो अम्मी कभी कभार मार पीट करती थी, बाजी का भी यही हाल था, बाजी यानी बड़ी बहन। अब्बू भी कभी कभार घर को कचहरी यानी ऑफिस न्यायालय समझते थे, समझकर फैसला सुना सुनाने लगे थे। नुजहत, नुजहत यानी छोटी बहन को जो है को जब मौका मिलता उसकी कॉपियों पर तस्वीरें बनाने लगती थी, यानी उसे बिगाड़ती थी कॉपियों को। बस एक दादी ही थी जिन्होंने कभी उसका दिल नहीं दुखाया। तो इप्पन की जो यहाँ पर दादी मर गई है, उसके पीछे अब दादी को ज़्यादा क्यों पसंद करता था? एक तो अम्मी है, अब्बा हैं और बड़ी बहन है, छोटी बहन नुजहत है, ये सभी उसे कहीं ना कहीं तकलीफ देते थे, लेकिन दादी वैसी नहीं थी।
दिल, देखिए बस एक दादी ही थी जिन्होंने कभी उसका दिल नहीं दुखाया। वह रात को भी उसे बहराम डाकू, यानी कहानियाँ देखिए, बहराम डाकू, अनार परी, बारह बुर्ज, अमीर हमजा, गुलब गुलब कावली, हातिम ताई, पंचपुल्ला रानी की कहानियाँ सुनाया करती थी। जो है इप्पन को दादी यह कहानियाँ सुनाती थी। सोता है संसार, जागता है पाक। पाक का अर्थ है पवित्र। परवरदिगार, सोता है संसार, जागता है पाक यानी पवित्र, परवरदिगार यानी जो रक्षा करने वाला। आंखों की देखी नहीं कहती, कानों की सुनी कहती हूँ कि एक मुलुक, मुलुक यानी देश है, में एक बादशाह रहा। ऐसे वह टून में जो है कहानियों को सुनाती थी। चलिए आगे बढ़ते हैं। दादी की भाषा पर वह कभी नहीं मुस्कुराया, उसे तो अच्छी भली लगती थी। जो पूर्वी हिंदी बोलती थी वह उसे वह उसे हंसने के बजाय वह उसे बहुत अच्छी लगती थी इप्पन को। परंतु अब्बू नहीं बोलने देते थे। देखिए अब्बू जो है वह न्यायालय में जो है कचहरी में काम करते हैं, तो वह कभी बोलने नहीं दिया। और जब वह दादी से इसकी शिकायत करता तो वह हंस पड़ती। जो बच्चों को यह मत सिखाओ ऐसे दादी से कहने से, ए अ मेरा का है बेटा, अनपढ़ गवार की बोली तो काहे को बो बोले लागियो, तो ऐसे बोलती। तो अपने अब्बा ही की बोली बो, बोलाई बोलाऊ, तो हमारे तो गवार बोली है, हमारे क्यों बोली बोलेगा, आपकी तो अच्छी है सुधार बोली, तुम्हारे जैसा ही बोलेगा, ऐसे कहती है। बात खत्म हो जाती और कहानी शुरू हो जाती। तो देखिए कहानी तो है, अब्बा को ऐसे बोलने के बाद जो है छोटे बच्चे को, जो इप्पन को कहानी जो है बताने लगाती। तो वो बादशाह का किसी की तुरंते एक आइक आइक ठो हिरन मार ली आवा। ऐसी बात जो पूर्वी बोली है ये, यही बोली टोपी के दिल में उतर गई थी। देखिए उसका जो मित्र है चौथी कक्षा में पढ़ने वाला, टोपी को भी यह, टोपी शुक्ला को भी यह उतर गई थी मन में। इप्पन की दादी उसे अपनी माँ की पार्टी की दिखाई थी, पार्टी की दिखाई थी। अपनी दादी से तो उसे नफरत थी, नफरत, देखिए नफरत यानी घृणा थी, उसे प्यार नहीं करता था। कौन? टोपी शुक्ला की जो दादी है उसे प्यार नहीं करता था। और रो नोक टोकनी टोकना ऐसे टोकती थी हर एक बात को, लेकिन इप्पन की दादी को वह बहुत प्यार करता था। जाने कैसी भाषा बोलती थी। इप्पन के अब्बू और उस उनकी उसकी भाषा एक थी। इप्पन की और अब्बू की भाषा जो है एक थी।
वह जब इप्पन के घर जाता तो उसकी दादी ही के पास बैठने की कोशिश करता। जो देखो टोपी शुक्ला के उसकी दादी की कहानी, इप्पन की दादी की कहानी सुनना बहुत अच्छा लगता था, तो उसके पास ही बैठता था। इप्पन की अम्मी और बाजी से वह बातचीत करने की कभी कोशिश ही नहीं करता था। देखो अम्मी यानी इप्पन की अम्मी, बाजी यानी बड़ी बहन उसकी, उससे बात नहीं करता था, केवल दादी से बात करता था। वे दोनों अलबत्ता, अलबत्ता का अर्थ होता है बल्कि, उसकी बोली पर हंसने के लिए उसे छेड़ती, परंतु जब बात बढ़ने लगती तो दादी बीच बचाव कराव करवा देती। तो देखो दोनों में यदि कोई बात पूछने लगती तो दादी जो है बीच बचाव ने उसे रक्षा करती थी। तय काहे को जातई उन सबन के पास, मुंह पिटावे को झाड़ू मारे, चल इधर आ, वह डांट कर कहती। यानी उनके मुंह कहीं क्यों लगते हो, आ जाओ इधर मेरे पास आ जाओ करके जो है इप्पन की दादी टोपी शुक्ला को बुलाती। परंतु हर शब्द शक्कर का खिलौना बन जाता। अमावट, अमावट का अर्थ है पके आम के रस को सुखाकर बनाई गई मोटी परत, जो है मलाई की परत होती है, वैसे आम का रस जो है निकाल कर उसे सुखाया जाता है, उसकी मोटी परत होती है। तिलवा, तिलवा यानी तिल से बना हुआ लड्डू व्यंजन बनना, ठीक है। और वह चुपचाप उस उनके पास चला जाता, यह खाकर जो है उनके पास चला जाता। तेरी अम्मा का कर रही, दादी हमेशा यही से बात शुरू करती। तेरी अम्मा क्या कर रही, यानी तुम्हारे अम्मा क्या कर रही है, ऐसे पूछते हुए उसकी बात जो है प्रारंभ होती, बात करने का जो है सिलसिला प्रारंभ होता। पहले तो वह चकरा जाता कि यह अम्मा क्या होता है, अम्मा क्या होता है। फिर वह समझ गया कि माता जी को कहते हैं। अम्मा जो है यह बात जो हो वो टोपी शुक्ला नहीं जानता था, एक हिंदू परिवार के होने से। बाद में समझ गया कि वह माता को ही कहते हैं। यह शब्द उसे अच्छा लगा, अम्मा। वह इस शब्द को गुड़ की डली की तरह चुबलाता रहा, यानी जो है वह उच्चारण करते हुए याद में रखा। अम्मा, अब्बू, बाजी। अम्मा यानी जो माता जी है, अब्बू यानी पिताजी है, बाजी यानी बड़े बहन। फिर एक दिन गजब हो गया, फिर एक दिन जो है गजब हो गया। तो देखो डॉक्टर भृगु नारायण शुक्ला नीले तेल वाले के घर भी, घर में भी बीसवीं सदी प्रवेश कर चुकी थी। तो देखिए डॉक्टर यानी इनका परिवार है, टोपी शुक्ला का यहाँ पर बता रहे हैं। तो बीसवीं सदी प्रवेश कर चुकी थी, यानी खाना मेज कुर्सी पर होता था, लगती तो थालियाँ ही थी परंतु चौके पर नहीं।
तो यहाँ पर चौके यानी बॉर्डर पर, ठीक है। तो उस दिन ऐसा हुआ कि बैंगन का भुर्ता उसे ज़रा ज़्यादा अच्छा लगा। तो यहाँ पर आप एक चित्र को देख सकते हैं, मैं आपको चित्र दिखाऊंगा तो बाद में। तो किस तरह वह बैठकर जो है खाना खा रहे हैं। तो कुर्सी पर बैठे उस दिन उनको बैंगन का भरता जो अच्छा लगता है। राम दुलारी खाना परोस रही थी। टोपी ने कहा, अम्मी जरा बैगन का भुर्ता। अम्मी पहले माताजी ही कहते हैं उनके घर में जो हिंदू परिवार के, लेकिन इसने गलती से जो है अम्मी कहा। मेज पर जितने हाथ थे रुक गए, जो खाते समय आश्चर्यचकित हो गए सब इसकी बात सुनकर। टोपी की जितनी आंखें थी वे टोपी के चेहरे पर जम गई। अम्मी यह शब्द इस घर में कैसे आया? अम्मी परंपराओं की दीवार डोलने लगी। तो आश्चर्यचकित हो गए, ये कैसा शब्द हमारे घर में उच्चारण कर रहा है। ये लफ्ज़, लफ्ज़ का अर्थ होता है शब्द, ठीक है। रब्द का शब्द, लफ्ज़ का शब्द होता है जो है आ, शब्द कहते हैं। तुमने कहाँ सीखा? सुभद्रा देवी ने सवाल किया। सुभद्रा देवी जो है उनकी दादी है। तो चलिए आगे देखते हैं मेरे प्रिय कैडेट्स। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यह टोपी शुक्ला का परिवार है, उनके पिताजी हैं, भाई हैं, और यहाँ पर जो सुभद्रा देवी है जो उनकी दादी है, और यहाँ पर जो है खाना परोस रही है तो माताजी। तो इसी बीच जो है बैंगन का भरता जो है उन्हें बहुत अच्छा लगा और वह यह लफ्ज यानी शब्द तुमने कहाँ से सीखा, ऐसे सुभद्री देवी ने सवाल किया। तो इसी बीच जो है आगे बढ़ता है, लफ्ज टोपी ने आंखें नचाई, यानी ऐसे ही लफ्ज का होता है माँ, ये अम्मी कहना तुमको तुमको किसने सिखाया है? दादी गर्जी, अम्मी कहना तुम्हें कौन सिखाया है ये कहना। तो चलिए आगे क्या होता है देखिए। ई हम इपन से सीखा है। ई हम, देखिए ये पूर्वी भाषा जो है बोल रहा है। तो उसका पूरा नाम क्या है? ई हम ना जानते। देखिए पूर्वी भाषा जो दादी की भाषा इसके मन में बैठ गई है। तय कहनो मियाँ के लाइका से दोस्ती कर लिए लिह, लिहले भाई का रे। राम दुलारी की आत्मा ग, गनगना गई। गनगना गई यानी इसका अर्थ होता है कि परवाना, ठीक है, गनगना गई। तो इसका अर्थ यही है कि वह उसका दिमाग जो है यह कैसी बातें जो है कह रहा है। बहू तुमसे कितनी बार कहूँ कि मेरे सामने गंवारों की यह जबान न बोला करो, राम दुलारी पर बरस पड़ी। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि जो इप्पन टोपी शुक्ला अपने घर में खाना खा रहा है, तो उस समय जो है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि उस समय यहाँ पर खाना खाने बैठे हुए थे, तो उस समय गलती से जो है टोपी शुक्ला जो है अम्मी कह लेता है, क्योंकि इप्पन की दादी के जो कहानी सुनते समय वह पूर्वी भाषा में तब अम्मी का और अब्बू का जिक्र होता था। तो जब एक दिन टोपी शुक्ला खाने बैठे हुए थे तो उनके परिवार के साथ वहाँ पर आप देख सकते हैं वह जो है उसने बैंगन के भरते को भुरते को जो है पसंद किया था, इसीलिए अम्मा को जो है उस गलती से अम्मी कहा और सभी का जो ध्यान है वह टोपी शुक्ला के ऊपर गया और यह कहाँ से सीखा तूने, और उसके साथ साथ ये हमने न जानते ऐसे शब्द जो है गवारू भाषा जो है उनके सामने कहने से जो है दादी जो है भड़क उठती है, यानी गुस्सा होती है और राम दुलारी से यानी जो टोपी शुक्ला के पिताजी से बात करती है। देखेंगे आगे क्या होता है, टोपी शुक्ला को वह आ, कौन सी बात समझाते हैं उसे हम अगले वीडियो में देखेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।